Okay, so कैसे हैं आप लोग? I hope आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। कहाँ सर, दिमाग खराब करके रखा है हमारा। हाँ, बहुत सारे बहुत सारे चीज़ें चल रही हैं, बहुत सारे मार्केट में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, तो दिमाग तो खराब होगा, बट ठीक है। आ, हमारा काम है पढ़ाई करना, हमारा काम है नॉलेज गैदर करना। कभी ना कभी वो दिन आएगा जिस दिन आप वो नॉलेज को अप्लाई करोगे। <laughs> सो, ठीक है, सो, चलिए अभी बात करते हैं अपन AS20 के एक क्विक रिवीजन की, जो कि एग्जाम, सॉरी 20 नहीं, 19, 19, 19, AS20 का क्विक रिवीजन मैंने इससे पहले दिया था। AS19 LEASES के क्विक रिवीजन की। ये वीडियो कौन-कौन देख सकता है? ये वीडियो CA INTER के स्टूडेंट्स, CA IPCC के स्टूडेंट्स और CA FINAL के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट्स भी रेफर कर सकते हैं। बट ओल्ड सिलेबस के जो, जो FINAL के स्टूडेंट्स हैं उनको थोड़ा सा, अ, अपनी तरफ से और मेहनत करनी पड़ेगी रिवीजन के लिए। चलिए, तो हम बात कर रहे हैं AS19 accounting for LEASES। बच्चों, जो मैंने ये चार्ट बनाया है, इस चार्ट को पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले कुछ टर्म्स समझनी होंगी, क्योंकि मैंने बहुत सारी जगह पर शॉर्टकट्स यूज किए हैं, ठीक है ना। मैंने बहुत सारी जगह पर बहुत सारे शॉर्टकट्स यूज किए हैं, शॉर्टकट वर्ड्स यूज किए हैं। तो कौन-कौन सी टर्म्स के कौन-कौन से मतलब होते हैं पहले अपन वो समझते हैं। ये आपके सामने कुछ शॉर्टकट्स के फुल, फुल फॉर्म मैंने नीचे लिख के रखे हैं। सबसे पहले मैंने लिखा है MLP. सर ये MLP का मतलब, MLP का मतलब होता है मिनिमम LEASE पेमेंट। MLP का मतलब होता है मिनिमम LEASE पेमेंट, ठीक है ना। अच्छा सर, MLP का मतलब होता है मिनिमम LEASE पेमेंट, ठीक है। दूसरा, दूसरा क्या होता है? जीआरवी, जीआरवी, यूजीआरवी। जीआरवी मतलब guaranteed residual value, guaranteed residual value. UGRV मतलब unguaranteed residual value. Basically total residual value आप कितना एस्टिमेट करते हो, लेसर की बात है, आप कितना एस्टिमेट करते हो उसमें से कितना गारंटी आपको लेसी ने दिया है और कितना गारंटी आपको कहीं और से नहीं मिला है, बट आपको लगता है कि आपको ज्यादा ही मिलेगा, तो अनगारंटीड पोर्शन आप निकाल लेते हो। एलटी मतलब LEASE टर्म, एलटी मतलब LEASE टर्म, डीपी मतलब डाउन पेमेंट, एलआर मतलब LEASE रेंटल्स, ठीक है, आईएमपी मतलब इंपेयरमेंट। सर ये इंपेयरमेंट का मतलब क्या होता है? इंपेयरमेंट का मतलब अपनी असेट की VALUE को रिड्यूस करना। सर क्यों रिड्यूस करना? अपनी असेट की VALUE को अपन रिड्यूस क्यों कर रहे हैं सर? अपनी असेट की VALUE को रिड्यूस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें लगता है कि डेप्रीसिएशन लगाने के बावजूद असेट की मार्केट से अगर VALUE कंपेयर करें तो बेवजह बुक्स में कुछ ओवर वैल्यूड दिख रही है हमारी असेट, जबकि मार्केट में असेट उतनी भी, अ, अगर हम रिकवर करें इससे तो उतना हमें पैसा मिल नहीं पाएगा। तो इसलिए असेट की VALUE को रिड्यूस करना, you can say it is basically a loss.
CA मतलब कैरिंग अमाउंट, CA मतलब कैरिंग अमाउंट, FI, FI मतलब FINANCE INCOME, GI मतलब ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। इन सारे टर्म्स को अपन यूज करेंगे ऊपर के, अ, AS19 के रिवीजन में, तो आपको क्लियर होगा कि अब ये टर्म्स क्यों क्यों कहां कहां आते हैं। आईडीसी मतलब इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट, आईडीसी मतलब इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट। एक दो टर्म आप और लिख लीजिए, that might be useful. FV मतलब फेयर VALUE और एसपी मतलब सेलिंग प्राइस। ये दो टर्म छूट गए, ये दो टर्म भी आप लिख लीजिए। एफवी मतलब फेयर VALUE, फेस VALUE नहीं नालायक, और दूसरा एसपी मतलब सेलिंग प्राइस। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स लिखे हुए हैं। अब आते हैं अपन शुरू से। हाँ, हमने अभी शॉर्टकट्स देखे, अब अपन मेजर पॉइंट्स पे आते हैं। कॉमन टर्म्स, सबसे पहले अपन कुछ कॉमन टर्म्स को डिस्क्राइब करते हैं। सबसे पहले सर ये MLP क्या होता है? बच्चों MLP दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से निकाला जा सकता है, लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। बस इतना फर्क है कि अगर आप लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से निकालोगे तो लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे कि कितना मुझे पे करना पड़ेगा मिनिमम, और लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे कितना पेमेंट मिलेगा मिनिमम। अब MLP में क्या क्या आता है? टोटल LEASE RENT, LR मतलब lease rent, plus GRV guaranteed residual value, plus DP. DP मतलब इनिशियल जो अपन टोकन मनी देते हैं, बुकिंग अमाउंट देते हैं, व्हाटएवर, ठीक है ना। तो मिनिमम LEASE पेमेंट में तीन चीजें आती हैं। एक, जो सबसे पहले आपने इनिशियल अमाउंट दिया, डीपी बुक करने का दिया, ठीक है ना, डीपी डाउन पेमेंट वगैरह। दूसरा, आप हर साल या हर महीने कितना कितना अमाउंट पे करोगे या आपको कितना कितना अमाउंट मिलेगा मिनिमम जो अग्रीड है बिटवीन द पार्टीज। और तीसरा, गारंटी कितना किया गया है लेसी के द्वारा, वो होगा जीआरवी, गारंटीड रेसिडुअल VALUE. अच्छा, ये हो गया MLP. MLP में क्या आता है? मतलब कम से कम कितना पेमेंट पता है हमें मिलके ही रहेगा या पता है कि हमें देना ही पड़ेगा। मैं दोनों की बात कर रहा हूं, लेसर लेसी, ठीक है। अब दूसरा होता है जीआई। जीआई मतलब gross investment in lease. GI मतलब ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इन LEASE. यहां पर मैंने पढ़ा था GI gross investment in lease. ये जो जीआई होता है ये बच्चों सिर्फ और सिर्फ, ये जो जीआई होता है ये सिर्फ लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा जाएगा। लेसर ये बोलेगा कि ठीक है, मैंने माना कि MLP तो मुझे मिल ही रहा है, मिनिमम से मिनिमम MLP तो मिल रहा है, क्या कुछ और मिलने के चांसेस हैं क्या, पर किसी ने मुझे गारंटी नहीं दिया। तो जी अगर आप MLP में यूजीआरवी अनगारंटीड रेसिडुअल VALUE को ऐड कर दोगे तो वो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इन LEASE हो जाएगा, ठीक है ना, जीआई बन जाएगा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इन LEASE, या जीआईएल भी बोल सकते हो, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इन LEASE. तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इन LEASE सिर्फ लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से निकाला जाता है। तीसरा, अनअर्न्ड INCOME. अनअर्न्ड INCOME क्या होती है?
आपको अगर मैं बोलूं कि देखो साहब ऐसा है कि मैं आपसे LEASE पर ले रहा हूं एक असेट, ठीक है ना, अगर एक असेट मैं आपसे LEASE पर ले रहा हूं जिसका टोटल GIL मतलब टोटल मिला के मुझे, मुझे, अ, डाउन पेमेंट मिल रहा है 1 लाख रुपए डीपी, इसके अलावा मुझे हर साल 2 लाख, 2 लाख, 2 लाख, 2 लाख, 2 लाख, 2 लाख मिलेगा 10 साल तक, तो कुल मिला के ये होगा 20 लैक्स LEASE पेमेंट। इसके अलावा मुझे, अ, गारंटीड रेसिडुअल VALUE मिल रहा है 4 लाख रुपीस। इसके अलावा मुझे 2 लाख रुपीस का यूजीआरवी एक्सपेक्टेड है। तो टोटल मेरा कितना हो रहा है सोचो, टोटल कितना हो रहा है 20, 21, 25, 27, ये 27 लैक्स हो रहा है। ये हो गया GIL 27 लैक्स। आई बात समझ में? अब मैं आपको बोलूं क्या मुझे ये 27 लाख आज ही के दिन मिल रहा है? आप बोलोगे नहीं, ये तो मुझे ओवर द LEASE टर्म मतलब 10 सालों में मिलेगा, ठीक है ना, ओवर द LEASE टर्म मतलब मुझे 10 इयर्स मिलेगा। अगर मैं आपको बोलूं कि इसकी PRESENT VALUE निकालो, तो आपने बोला कि सर इसकी PRESENT VALUE आएगी, मान लीजिए इस 27 लाख की PRESENT VALUE आएगी 19 लैक्स। कितनी आएगी? 19 लैक्स। आपने इसकी PRESENT VALUE निकाली, आपने इसका डिस्काउंटिंग कर लिया, तो आप अब बोलो क्या 27 लाख आपको आज ही मिल रहे हैं? नहीं नहीं नहीं, 27 लाख तो मुझे पूरे 10 साल में थोड़ा थोड़ा करके मिलेंगे। पर अगर 27 लाख का PRESENT VALUE निकाला जाए तो आज उसकी VALUE होगी 19, मतलब आज के दिन इस 27 की VALUE है 19 लाख। मतलब आज अगर असेट को बेच दिया जाए, LEASE पर ना दिया जाए, बेच दिया जाए, तो मुझे 19 लाख रुपए मिल सकते हैं। तो मुझे ऊपर के 20, 19 से ऊपर जो है मतलब 8 लैक्स, ये क्यों मिल रहे हैं? बेसिकली इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि मुझे पेमेंट धीरे धीरे मिलेगा। तो 8 लाख क्या है? 8 लाख एक तरीके से आपको नहीं लगता आपकी ये FINANCE INCOME हो गई, मतलब आपको एक इंटरेस्ट मिल रहा है क्योंकि आप धीरे धीरे पेमेंट रिसीव कर रहे हो लेसी से। अब 8 लाख क्या आपने कमा लिया क्या? नहीं, ये तो धीरे धीरे अक्रू होता जाएगा, धीरे धीरे अक्रू होता जाएगा। अभी तो एक रुपया भी इसमें से अक्रू नहीं हुआ है। तो बेसिकली अनअर्न्ड FINANCE INCOME मतलब, अनअर्न्ड FINANCE INCOME मतलब वो इंटरेस्ट जो अभी तक अक्रू नहीं हुआ है, जो अभी तक अक्रू नहीं हुआ है, जो अभी और कमाना बाकी है। तो अगर मान लीजिए 8 लैक्स को मैं बोलूं तो मैं 8 लैक्स को बोलूंगा अनअर्न्ड FINANCE INCOME. अब मान लीजिए फर्स्ट ईयर में मैंने उसमें से 1 लाख रुपीस का इंटरेस्ट बुक कर लिया क्योंकि अक्रू हो गया, तो अब रिमेनिंग अनअर्न्ड FINANCE INCOME कितना बचेगा? 7 लाख। तो कहने का मतलब अनअर्न्ड FINANCE INCOME धीरे धीरे कम होता जाता है और वो जीरो हो जाता है एंड में। फोर्थ, डिस्काउंटिंग रेट। यहां पर जो डिस्काउंटिंग रेट होता है ना, तो यहां पर AS19 में डिस्काउंटिंग रेट को डिस्काउंटिंग रेट नहीं कहा जाता है, यहां पर कभी-कभार कहा जाता है इंप्लिसिट इंटरेस्ट रेट। अगर आपको यह नहीं पता कि इंप्लिसिट इंटरेस्ट रेट का मतलब क्या होता है, तो आपको यह तो पता होगा कि आईआरआर का मतलब क्या होता है। आईआरआर का मीनिंग आपने जरूर पढ़ा होगा, कहीं ना कहीं आपने FM में पढ़ा होगा।
इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न मतलब एक ऐसा रेट जिस रेट पर अगर मुझे सारे फ्यूचर वैल्यूज की PRESENT VALUE निकालनी पड़े और सम टोटल करना पड़े तो वो टोटल आज के करंट VALUE के बराबर आना चाहिए, तो ऐसा रेट, तो उसको बोलेंगे इंप्लिसिट इंटरेस्ट रेट। आप इसको आईआरआर भी बोल सकते हो। तो ये थे कुछ कॉमन टर्म्स। MLP को मैं लिख देता हूं, लेसी एंड लेसर, ये दोनों के लिए निकाले जाते हैं, बट जीआई जो है ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इन LEASE, वो सिर्फ लेसर के लिए निकाला जाता है। I hope आपको ये टर्म्स क्लियर हो गए होंगे। अब आते हैं अपन मेन पॉइंट पर, टाइप्स। AS19 कहता है कि सबसे पहले तो ये बताओ कि तुम्हारा LEASE कौन से प्रकार का है। AS19 ने LEASES को दो हिस्सों में क्लासिफाई किया है, एक FINANCE LEASE और एक OPERATING LEASE. अगर कोई LEASE FINANCE LEASE की डेफिनेशन में फॉल होता है तो वो FINANCE LEASE है, पर अगर कोई FINANCE LEASE की डेफिनेशन में फॉल नहीं होता है तो वो बन जाएगा OPERATING LEASE. OPERATING LEASE की डेफिनेशन क्या है? A lease, a lease which is not finance lease, एक ऐसी LEASE जो FINANCE LEASE नहीं है। तो बेसिकली OPERATING LEASE को डिफाइन नहीं किया गया, डिफाइन किसको किया गया है? FINANCE LEASE को। अब FINANCE LEASE की डेफिनेशन ये लिखी हुई है। FINANCE LEASE क्या है? एक ऐसी LEASE जहां मेजर रिस्क, सब्सटेंशियल मतलब मैक्सिमम, सब्सटेंशियल मतलब मैक्सिमम, ज्यादा से ज्यादा, मेजर रिस्क और मेजर रिवॉर्ड्स, रिवॉर्ड्स मतलब benefits, transfer by lessor to lessee. मैं आपको ये बोलूं कि मैं एक बिल्डिंग खरीद के लाया, उस बिल्डिंग की एवरेज यूजफुल लाइफ है 40 इयर्स। अब उस 40 इयर्स में से मैंने आपको LEASE पर दे दिया 38 इयर्स के लिए। बताइए 38 इयर्स के लिए मैंने आपको LEASE पर दे दिया तो 38 इयर्स तक इसके बेनिफिट्स किसको मिलेंगे? आपको। 38 इयर्स तक इसके मेंटेनेंस किसको करना पड़ेगा? आपको, मतलब रिस्क भी आपका। तो अगर मेजर रिस्क, मेजर रिवॉर्ड्स, उस असेट से connected major risk and rewards lessor transfer कर देता है लेसी को, अब ये एक जजमेंटल वाला पॉइंट है, अब ये डिफाइन, ये देखना पड़ेगा, खुद से चेक करना पड़ेगा एंटिटी को कि क्या हमने मेजर रिस्क एंड रिवॉर्ड्स दिए हैं, हमें ऐसा लगता है क्या? हाँ लगता है, तो ये FINANCE LEASE है, ठीक है। इसके लिए अब ये जजमेंटल वाला पॉइंट है, मैंने आपको बोला, तो इसके लिए एएस ने कुछ इंडिकेटर्स दिए हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक दिए हैं FINANCE LEASE के, और कहा है कि अगर इनमें से कोई भी एक इंडिकेटर भी फुलफिल हो जाता है, कोई भी एक कंडीशन फुलफिल हो जाती है, तो माना जाएगा कि substantial risk and rewards transfer किए गए हैं, इसका मतलब वो FINANCE LEASE है, ठीक है ना। वो इंडिकेटर्स कोई भी एक फुलफिल करना है आपको, ठीक है ना। अब याद रखिएगा जो ये पांच पॉइंट्स हैं, इसका एक इसके बेसिस पे दो क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। या तो वो सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछ लेगा कि बताइए FINANCE LEASE को डिफाइन करिए। जब आप डिफाइन करोगे तो आपको ये डेफिनेशन रिस्क एंड रिवॉर्ड वाला प्रॉपर और आपको ये पांच कंडीशन लिख के आनी पड़ेंगी, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन क्या बनता है, वो आपके सामने कुछ आपको कुछ, अ, सिचुएशंस देगा, कुछ आपको LEASE एग्रीमेंट देगा, अलग-अलग केसेस देगा और बोलेगा कि बताइए कि ये FINANCE LEASE है कि OPERATING LEASE है। तो उन सारे केसेस में आपको ये पांच कंडीशंस में से कोई भी एक कंडीशन अप्लाई करवानी पड़ेगी। अगर पांच में से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल होती है तो मतलब वो केस जो है वो FINANCE LEASE का है। अगर पांचों पांच, पांचों की पांचों कंडीशन फुलफिल नहीं होती तो वो केस OPERATING LEASE का है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आपको बताता हूं, बता रहा हूं, है ना, तो आप देख लेना। अब ये पांच कंडीशन कौन सी हैं? पहली कंडीशन है transfer of ownership at the end of lease term. अगर मान लीजिए ये एग्रीमेंट हुआ है लेसर लेसी के बीच में कि लेसर ने बोला भाई तू तो एक काम कर, 10 साल का LEASE है, दस साल, 10 साल खत्म होने के बाद ये असेट तू तेरी ओनरशिप तेरे पास ट्रांसफर हो जाएगी, 10 साल बाद ये मैं तेरे को असेट बेच दूंगा, ये अग्रीड हुआ है। सीधी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब माना जाएगा कि ये FINANCE LEASE है। क्यों? क्योंकि 10 साल तक भी लेसी यूज करेगा, 10 साल के बाद भी लेसी यूज करेगा, मतलब सब्सटेंशियल रिस्क एंड रिवॉर्ड्स जा रहे हैं। या तो फिर option to purchase at reduce price, या तो लेसर ने लेसी को ऑप्शन दिया है। अब पहली कंडीशन थी कि एग्री हो चुका है, लेसी लेसर के बीच में एग्रीमेंट हो चुका है। सेकंड कंडीशन ये है कि एग्रीमेंट में सिर्फ इतना लिखा है लेसी के लिए कि लेसी को एक ऑप्शन दिया जाता है कि 10 साल बाद वो चाहे तो ये असेट परचेज कर सकता है, उसका प्राइस होगा 2 करोड़ रुपए। अब बताइए लेसी को क्या लगता है, अगर सिचुएशन दिख रही है कि यार 2 करोड़ तो बहुत ही कम प्राइस है, जबकि 10 साल बाद तो इस बिल्डिंग का प्राइस कम से कम 4 करोड़ होगा, मतलब it is very reduced price and it is certain that lessee will not, uh, मतलब lessee will avail the option. ऐसा लगता है कि लेसी ये ऑप्शन अवेल करेगा, लेसी मना नहीं करेगा, तो भी आप बोल सकते हो कि ये FINANCE LEASE हो सकती है। तो पहला या तो automatic transfer of ownership at the end of lease term, पहला वाला point. Second point, option to purchase the asset is given to the lessee at reduced price and it is certain that lessee will avail the option. तीसरा, major economic life covered under lease term. जैसा मैंने आपको एग्जांपल दिया कि 40 इयर्स का एक एवरेज लाइफ है बिल्डिंग का, मैंने आपको 38 इयर्स की LEASE पर दिया है। इससे समझ में आता है कि अगर मेजर इकोनॉमिक लाइफ कवर किया है LEASE टर्म में, इतना LEASE टर्म इतना बड़ा है कि वो लगभग आपके असेट की लाइफ को कवर कर रहा है, लगभग लाइफ को कवर कर रहा है, तो आप मानोगे कि substantial risk and rewards transfer हो रहे हैं। चौथा, specialised asset for lessee can not be used without major modifications, can not be used by other person, other party, can not be used by another party. हाँ, अब ये क्या है, लेसी को जो असेट दिया गया है LEASE पर वो कस्टमाइज्ड असेट है। स्पेशलाइज्ड मतलब कस्टमाइज्ड असेट है, वो लेसी के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनाया गया है। कोई और party other than lessee can not use it without making major modification in that asset. अगर कोई और पार्टी यूज करना चाहे उस असेट को तो वो कस्टमाइज असेट सिर्फ लेसी के रिक्वायरमेंट के लिए बनाया गया है, वो जनरल पब्लिक अगर उसको यूज करना चाहे तो उसके लिए मेजर मॉडिफिकेशन करने पड़ सकते हैं। अब ये पॉइंट क्यों जोड़ा गया? इस पॉइंट के पीछे रीजन ये है कि आप ध्यान से देखिए, यहां पर स्पेशलाइज असेट है, मतलब कस्टमाइज असेट है। अगर कस्टमाइज असेट लेसी के लिए बनाई गई होगी तो डेफिनेटली लेसर ने एक अच्छा खासा अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट किया होगा उस असेट में, एंड डेफिनेटली लेसर भी जानता है कि इस असेट को कोई और यूज नहीं कर सकता बिना मॉडिफिकेशन के, मतलब बिना एक्स्ट्रा खर्चा किए हुए। तो डेफिनेटली लेसर चाहेगा कि जितना भी मैंने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है इस असेट को बनाने के लिए, जो कि लेसी के लिए बनाई है, मैं चाहूंगा कि मेरा पूरा का पूरा पैसा लेसी से निकल जाए। अब लेसी से अगर मैं पूरा का पूरा पैसा निकालूंगा तो definitely it will take time, क्योंकि लेसी मुझसे ये LEASE पे ले रहा है असेट, खरीद तो नहीं रहा है, तो LEASE पर ले रहा है, तो डेफिनेटली यहां पर टाइम बहुत सारा लग जाएगा। जब बहुत सारा लग जाएगा तो डेफिनेटली ये ऐसे ये LEASE FINANCE LEASE कही जा सकती है। Last but not the least, और जो सबसे इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है वो है present value of MLP is equal to initial fair value. MLP आपने पढ़ लिया, MLP आपको याद होगा, ऊपर हमने देखा था MLP, MLP में तीन चीजें आती हैं, डीपी डाउन पेमेंट जो देना ही पड़ेगा, दूसरा मिनिमम जो आपके LEASE रेंटल्स हैं, lease rentals, agreed lease rentals और जीआरवी। अगर इन तीनों की PRESENT VALUE करें और टोटल करें तो आज की एफवी फेयर VALUE के बराबर असेट की VALUE बनती है। मतलब आज जैसे मान लीजिए एक बिल्डिंग की VALUE है पांच करोड़ रुपए, ठीक है ना, एक बिल्डिंग की VALUE है पांच करोड़ रुपए। अब मान लीजिए एक बिल्डिंग की VALUE है पांच करोड़ रुपए, तो मैं उस बिल्डिंग को खरीद नहीं पा रहा हूं। तो मेरा बिल्डर से यह एग्रीमेंट हुआ कि यार बिल्डर को मैंने बोला, बिल्डर ने मुझे एक ऑफर दिया कि चलिए आप इस बिल्डिंग को मत खरीदिए, आप तो एक काम करिए, आप मुझे पेमेंट थोड़ा थोड़ा करके करिएगा। मैंने बोला बताइए थोड़ा थोड़ा मतलब कितना कितना। उसने मुझे बोला कि आप हमें पेमेंट करिएगा fifty fifty lakh rupees every year, हर साल आपको पचास पचास लाख रुपए पे करना है। मैंने बोला कब तक पे करना है? तो उसने मुझे बोला कि आपको बारह साल तक पचास पचास लाख पे करना है, ठीक है ना, बारह साल तक आपको मान लीजिए पचास पचास लाख पे करना है। बारह साल भी नहीं, आप बारह साल मत लो, इसको आप पंद्रह साल लो, आपको पंद्रह साल तक फिफ्टी फिफ्टी लैक्स पे करना है। तो यार पंद्रह साल तक फिफ्टी फिफ्टी लाख पे करेंगे, मेरा कैलकुलेटर कहां गया, ये रहा मेरा कैलकुलेटर। फिफ्टी लैक्स इंटू बारह मतलब ये हो रहे हैं छह करोड़। कितने हो रहे हैं? छह करोड़। फिफ्टी लाख इंटू बारह, सॉरी पंद्रह, फिफ्टी लाख इंटू पंद्रह, साढ़े साढ़े सात करोड़। कितने हो रहे हैं? सेवन पॉइंट फाइव करोड़। अगर इस सेवन पॉइंट फाइव करोड़ की PRESENT VALUE निकाली जाए, डिस्काउंटिंग किया जाए आईआरआर पर, तो आज वो पांच करोड़ के आसपास VALUE बनती है। कुल मिला के कुछ नहीं है, बिल्डर मुझे ऑफर कर रहा है कि तू थोड़ा थोड़ा करके पेमेंट कर, और बिल्डर मुझसे आज पांच करोड़ ले ले या फिर वो मुझसे 50 50 50 50 50 50 करके पंद्रह साल तक ले ले, उसकी PRESENT VALUE आज लगभग पांच करोड़ के आसपास आ रही है, पांच करोड़ दो लाख या चार करोड़ 98 लाख 99 लाख उसके आसपास आ रही है। तो ये माना जाएगा कि यार इसका मतलब लेसी ने तो बिल्डर को पूरा पूरा पेमेंट दे दिया, आज की फेयर VALUE के बराबर दे दिया। It means it is as good as कि लेसी ने ये असेट खरीद ही लिए, खरीद लिए तो मतलब रिस्क एंड रिवॉर्ड सारे ट्रांसफर हो गए। तो आपको इन सब चीजों का लॉजिक क्लियर हो गया होगा, इन पांच कंडीशंस का। पांच में से कोई कोई कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो आप उसको क्या मानोगे, FINANCE LEASE। अच्छा, अगर कोई भी एक कंडीशन फुलफिल नहीं होती, कोई भी कंडीशन फुलफिल नहीं होती तो आप उसको क्या मानोगे, OPERATING LEASE। अगर आपकी OPERATING LEASE है तो बताइए उसका ट्रीटमेंट क्या होगा। तो सुनिए, ट्रीटमेंट लेसी की बुक्स में क्या होगा, लेसर की बुक्स में क्या होगा। बिल्कुल सिंपल सा ट्रीटमेंट है। पहले अपन लेसर के पास चलते हैं। देखिए OPERATING LEASE में basically substantial risk and reward transfer नहीं हो रहे हैं। लेसर जो असेट LEASE पर दे रहा है वो असेट अपनी बुक्स में ही दिखाएगा, फिजिकल लेसर के पास नहीं होगी, पर वो असेट किसकी बुक्स में दिखेगी, वो लेसर की ही बुक्स में दिखेगी। लेसर उसको डेप्रिशिएट भी करेगा, ठीक है। तो लेसर को अलग से क्या मिलेगा, लेसर को मिलेगा कंसीडरेशन, मतलब LEASE RENT। जो भी LEASE RENT लेसर को मिलेगा वो LEASE RENT उसकी INCOME होगी और INCOME को बुक किया जाएगा एसएलएम बेसिस पे। सर एसएलएम बेसिस मतलब जैसे मान लीजिए पांच साल का LEASE है और पांच साल का जो LEASE है वो LEASE RENT तय ऐसा हुआ है कि फर्स्ट ईयर हम वन लाख रुपीस लेंगे, सेकेंड ईयर हम वन ट्वेंटी लेंगे, थर्ड ईयर हम वन फोर्टी लेंगे, फिफ्थ ईयर हम वन फिफ्टी लेंगे, सिक्स्थ ईयर हम वन थर्टी फाइव लेंगे। तो बताइए हर साल का LEASE RENT कितना होगा। तो आप क्या करोगे, आप इसको टोटल करोगे वन, वन ट्वेंटी, वन फोर्टी, one fifty और वन थर्टी फाइव डिवाइड बाय फाइव, ये हो जाएगा वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। ये हो जाएगा एसएलएम के बेसिस पर। आप लेसर हर साल वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड की INCOME बुक करेगा अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में। पहले साल उसको मिलेगा कितना, वन लाख, जबकि बुक किसने उसने कितना किया, वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो जो एक्स्ट्रा ट्वेंटी नाइन थाउजेंड है वो उसकी बुक्स में RECEIVABLE दिखते रहेंगे। फिर अगले साल वो बुक करेगा वन, अगेन वो वन ट्वेंटी नाइन बुक करेगा, जबकि उसको मिलेगा कितना, वन ट्वेंटी, तो उसका RECEIVABLE ऊपर नीचे हो जाएगा। ऐसे करते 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 फिफ्थ ईयर के एंड में उसके रिसीवेबल्स खत्म हो जाएंगे। आईडीसी, आईडीसी मतलब इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट। मान लीजिए लेसर ने लेसी को LEASE पर असेट देने से पहले कुछ खर्चे किए, इनिशियल कुछ खर्चे किए। होता है ना कि हम अपनी असेट तुम्हें दे रहे हैं, तो लेसी ने बोला यार मुझे कुछ व्हाइट वॉश का वगैरह करवा के दो, मुझे इसका रिपेयरिंग करवा के दो, तो उसने इनिशियल खर्चे किए। क्या करेगा ऐसे केस में, क्या करेगा, यहां लिखा है same as finance lease. Finance lease में जो अभी होगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना। चार्ज डेप्रिसिएशन, क्योंकि सब सेम एज FINANCE LEASE लिखा है तो FINANCE LEASE मुझे अभी आपको समझाना पड़ेगा। चार्ज डेप्रिसिएशन, वो अपनी असेट को डेप्रिशिएट भी चार्ज करेगा, जैसा मैंने आपको बताया। कुल मिला के मैं आपको फिर से बता दूं, जितना भी LEASE रेंटल एग्रीड हुआ है उसका एसएलएम बेसिस पर INCOME को बुक करेंगे। लेसी क्या करेगा, लेसी जो है वो LEASE पेमेंट देगा, वो उसके लिए एक्सपेंस होगा पी एंड एल में एसएलएम बेसिस पर। सर एसएलएम बेसिस कौन सा, यही वाला सेम एसएलएम बेसिस अप्लाई करेगा। सर ये एसएलएम बेसिस क्यों?
एएस कहता है जब तक लेसर लेसी के पास कोई और बेहतर तरीका नहीं है, जब तक और कोई बेटर ऑप्शन नहीं है, मोर रिप्रेजेंटेटिव वे नहीं है, तब तक आप एसएलएम अप्लाई करोगे। अगर you have more representative way other than SLM, you think that आपको उससे ज्यादा अच्छा तरीका है तो आप उसके प्रोपोर्शन में कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं FINANCE LEASE, जो कि आपका एग्जाम में जनरली पूछा जाता है। FINANCE LEASE, FINANCE LEASE में हमें समझना पड़ता है कि किसकी किसकी बुक्स हैं। एक तो लेसी की बुक्स है, एक लेसर की बुक्स है। पहले अपन चलते हैं लेसी की बुक्स, मतलब जिसको असेट मिल रही है। अब ये बेटा ध्यान रखना, ये FINANCE LEASE है। FINANCE LEASE में एक तरीके से लेसी को आप क्या मान लो, आप FINANCE LEASE में लेसी को एक तरीके से आप ना डीम्ड ओनर मान लो। क्या मान लो? डीम्ड ओनर। और लेसर को क्या मान लो? डीम्ड सेलर। आप डीम्ड ओनर मान लो, डीम्ड सेलर मान लो, ठीक है ना, डीम्ड ओनर मान लो, डीम्ड सेलर मान लो। डीम्ड ओनर, डीम्ड ओनर अगर आप मानना चाहते हो तो मतलब लेसी को क्या मान लोगे? डीम्ड ओनर। ओनर मतलब उसने खरीद लिया। अब अगर उसने खरीद लिया तो वो असेट को अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड करेगा। मैं एंट्रीज भी अभी डिस्कस करूंगा, बट पहले पढ़ लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले लेसी क्या बोलेगा, लेसी एक तरीके से ये मान लेगा कि मैंने तो असेट खरीद ली और क्रेडिट पर खरीदी। तो हम अगर मान लो क्रेडिट पर असेट खरीदते तो क्या एंट्री करते हैं, asset account debit to creditor, उसी टाइप की एंट्री होगी। रिकॉग्नाइज लीज्ड असेट मतलब asset account debit to lease liability, lease liability मतलब क्रेडिटर। तो बेसिकली वो दो अकाउंट बनाएगा, एक लीज्ड असेट अकाउंट और LEASE लायबिलिटी अकाउंट। अब वो उसको किस VALUE पे रिकॉर्ड करेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Recognize at present value of MLP। ऊपर याद है MLP में क्या आ रहा था, MLP में आ रहा था DP plus lease rent, all lease rent plus GRV, इन सबकी PRESENT VALUE या फिर, या फिर fair value whichever is lower. Lessee बोलेगा कि present value of lease rent, sorry present value of MLP, MLP जितना भी है उसका PRESENT VALUE और आज की fair value whichever is lower, जो दोनों में से कम है उस पर वो बुक करेगा ऊपर की एंट्री, उस जो ऊपर की एंट्री ना asset account debit to lease liability, ऊपर की एंट्री की जाएगी present value of lease payment, present value of MLP और fair value whichever is lower. ठीक है, चलो सर मैंने फर्स्ट, इनिशियली मैंने ये एंट्री कर दी सर, अब आगे क्या, अब हर साल लेसी फाइनेंशियल इंटरेस्ट, मतलब मैं आपको बोल रहा हूं कि जैसे मान लीजिए वापस से आते हैं, ये था 27 लाख, 27 लाख में से 19 लाख पे मान लीजिए हमने आज बुक किया, रिकॉर्ड किया लेसी ने, तो रिमेनिंग जो VALUE है वो 1 लाख एक्स्ट्रा जो पे कर रहा है लेसी, उसके लिए वो क्या होगा, फाइनेंशियल इंटरेस्ट मतलब एक्सपेंस, वो एक्सपेंस हर साल बुक करेगा। तो FINANCE चार्जेस मतलब फाइनेंशियल इंटरेस्ट हर साल एक्सपेंस बुक किए जाएंगे और प्रिंसिपल की अलग से एंट्री होगी। अब कैसे होगी मैं बता रहा हूं, आइए मैं आपको इधर दिखा देता हूं कि लेसी क्या-क्या एंट्री करता है FINANCE LEASE में। सी, सबसे पहले बिगिनिंग में एक एंट्री होगी leased asset account debit to lease liability. Sir lease liability की जगह लेसर कर सकते हैं, कर सकते हैं, बट आप LEASE लायबिलिटी करो तो आपको बेफिक्री हो जाएगी, नंबर वंबर शायद ना कटे, ठीक है ना। ये किस पे होगा, lower of present value of MLP और फेयर VALUE. अच्छा, अब ईयर एंड, अच्छा बिगनिंग में अगर हो सकता है शायद एक और एंट्री करनी पड़े डीपी की, डीपी की, तो आप एंट्री क्या करोगे, आपने पेमेंट किया तो आप एंट्री करोगे lease liability account debit to bank. अब ईयर एंड, ईयर एंड पे क्या करोगे, ईयर एंड पे आपको हर साल फाइनेंशियल इंटरेस्ट मतलब FINANCE चार्जेस बुक करने पड़ेंगे। लेसी के लिए FINANCE चार्जेस उसका एक्सपेंसेस होंगे, FINANCE चार्जेस मतलब बेसिकली इंटरेस्ट डेबिट करना पड़ेगा to lease liability account, to lease liability account. आई मेरी बात समझ में? अच्छा, दूसरा, ये तो उसने एंट्री बुक कर ली इंटरेस्ट की, यहां पर इंटरेस्ट आ जाएगा। सर ये इंटरेस्ट किस पे निकलेगा, आईआरआर का जो आपके पास रेट होगा उस बेसिस पे। फिर जब आप पेमेंट करोगे, पेमेंट होगा आपका lease liability account debit to bank, ये होगा आपका पेमेंट ऑफ एलआर मतलब LEASE RENT. इसके अलावा क्योंकि हमने लेसी को डीम्ड ओनर माना है तो वो डेप्रिसिएशन भी चार्ज करेगा, तो एंट्री होगी depreciation debit to leased asset. तो आप समझ गए होंगे कि अब लेसी की बुक्स में ये सारी की सारी एंट्रीज होती हैं, लेसी की बुक्स में ये सारी की सारी एंट्रीज होती हैं। आई बात समझ में? बस इंपॉर्टेंट ये है कि जो फर्स्ट एंट्री हो रही है वो हो रही है lower of present value of MLP और फेयर VALUE. आई मेरी बात समझ में कि नहीं? क्लियर? तो ये एंट्रीज होती हैं सारी की सारी लेसी की बुक्स में। अब अगर आप मुझसे पूछोगे सर लेसर की बुक्स में क्या होगा, तो आइए लेसर FINANCE LEASE में क्या होगा। मैंने आपको बोला कि लेसर को आप मान लो डीम्ड सेलर, मतलब लेसर ने असेट को बेचा है, लेसर ने असेट को बेचा है। अब उसके लिए आपको यह देखना पड़ेगा, पहले इधर आइए, अच्छा यहां एक लास्ट लाइन रह गया, initial direct cost add to the cost of asset. अगर लेसी कोई इनिशियली एक्सपेंडिचर करता है, जैसे आमतौर पर होता है कि हमने कोई असेट LEASE पर ले ली, किराए पर लिया है, जाके देखा तो थोड़ा बहुत लगता है यार मरम्मत करवानी पड़ेगी, कुछ रिपेयरिंग करवानी पड़ेगी, कुछ मेंटेनेंस का खर्चा करना पड़ेगा, इनिशियली कुछ कुछ खर्चा करना पड़ेगा, फॉर एग्जांपल एग्रीमेंट कॉस्ट या असेट के ऊपर ही कुछ मरम्मत करवाना पड़ेगा। So that initial direct cost, what lessee will do, lessee will capitalise that cost to the cost of asset, मतलब लीज्ड असेट की कॉस्ट में ऐड कर देगा। Now come to the lessor. Lessor में दो चीजें हो सकता है, लेसर में दो चीज हो सकता है, नॉन डीलर लेसर या डीलर लेसर। डीलर लेसर को हम मैन्युफैक्चरर लेसर भी बोल सकते हैं। अब इन दोनों में फर्क क्या है बेटा? मैन्युफैक्चरर लेसर या डीलर लेसर मींस कि लेसर का मेन बिजनेस ही LEASE पर देने का है, मतलब lessor, uh, lessor's main operating business is in relation to, uh, leasing the asset, मतलब उसका बिजनेस ही लीजिंग करने का है। अगर उसका बिजनेस ही लीजिंग करने का है तो इसका मतलब वो असेट बनाता है या फिर असेट ले आता है और वो LEASE पर देता है, फिर ले आता है LEASE पर देता है, ले आता है LEASE पर देता है। उसका लीजिंग मतलब lessor is a leasing company, basically lessor is a leasing company. आई बात समझ में? और नॉन डीलर मतलब, नॉन डीलर मतलब लेसर का कोई लीजिंग का काम नहीं है, वो तो उसने एक आध असेट ही LEASE पर दी है, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि वो डीलर है कि नॉन डीलर है, उसके बेसिस पर एंट्रीज होती है। मैं वापस आ रहा हूं, अगर जो लेसर है वो नॉन डीलर है तो बिगिनिंग में क्या एंट्री पास की जाएगी? देखो लेसर क्या है, एक तरीके से कौन है वो, डीम्ड सेलर, मतलब माना जाएगा कि लेसर ने तो अपनी असेट बेच दी, तो बिगिनिंग में एंट्री करेगा टू असेट अकाउंट, और यहां पर क्या आएगा, बुक VALUE, ठीक है ना। डेबिट वो करेगा LEASE RECEIVABLE. अब आप इसको याद कैसे करोगे सर, वो लेसी अकाउंट नहीं कर सकता, कर सकता है पर LEASE RECEIVABLE करे तो ज्यादा अच्छा है। यहां पर नाम क्या था, LEASE लायबिलिटी। लेसी अपनी बुक्स में LEASE लायबिलिटी दिखाएगा, लेसर अपनी बुक्स में LEASE RECEIVABLE दिखाएगा। Lease receivable account debit to asset, और ये किस VALUE पे बुक करेगा, एट NIL। Sir निल मतलब नेट इन्वेस्टमेंट इन LEASE, यहां शायद मैं लिखना भूल गया, एनआईएल मतलब net investment in lease. Sir इसका मतलब, इसका मतलब PRESENT value ऑफ जीआईएल, ये तो जीआईएल था ना आपका, इसका PRESENT VALUE. और आपको याद होगा जीआईएल का मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था कि मान लीजिए आपका जीआईएल 27 लाख है, 27 लाख है, उसकी अगर आप PRESENT VALUE निकालोगे 19 लाख आ रही है, तो इसी 19 लाख को मैं बोलूंगा एनआईएल। तो जीआईएल का जब PRESENT VALUE निकालते हैं वो एनआईएल होता है, ठीक है। अच्छा, तो हम इसको एनआईएल पे बुक करेंगे। सर इस एंट्री में कोई डिफरेंस आ सकता है क्या? बिल्कुल आ सकता है, क्योंकि आपने असेट को बुक VALUE पे दिखाया है, असेट डी रिकॉग्नाइज किया बुक VALUE पे और LEASE RECEIVABLE दिखाया एनआईएल पे, तो जो भी डिफरेंस आएगा इस एंट्री में वो पी एंड एल में जाएगा, आपका लॉस या गेन, ठीक है। पर यहीं पर अगर मान लीजिए आपका डीलर है या मैन्युफैक्चरर है, वो एंट्री क्या करेगा? डीलर मैन्युफैक्चरर में ज्यादा कोई टेंशन नहीं है, एंट्री हो जाएगी lease receivable account debit same NIL पे एट एनआईएल। यहां टू असेट हो रहा था, डीलर और मैन्युफैक्चरर टू असेट नहीं करेगा क्योंकि उसका तो धंधा ही है LEASE पर देने का, तो उसके लिए वो इन्वेंट्री है, तो इसलिए वो बुक करेगा to sale, to sale account. और ये किस पे बुक करेगा? एट फेयर VALUE, आज के फेयर VALUE पे। अब इसमें सर कोई डिफरेंस आएगा क्या? बिल्कुल आ सकता है, तो वो हम दिखाएंगे to profit on sale, to profit on sale difference. हो सकता है लॉस भी आ जाए, ठीक है ना। तो आपको डीलर और नॉन डीलर की ये दो एंट्रीज को समझना पड़ेगा कि यहां पर वो सेल बुक करता है, यहां पर वो असेट को रिवर्स करता है। असेट को रिवर्स करेगा तो बुक VALUE, सेल बुक करेगा तो फेयर VALUE. LEASE RECEIVABLE आप देख लें कि कॉमन है, एट एनआईएल दिखेगा, एनआईएल मतलब PRESENT VALUE ऑफ जीआईएल, ठीक है। अच्छा सर बाकी एंट्रीज, बाकी एंट्रीज आप मान लीजिए कि बिल्कुल सेम, जैसे यहां पर डीपी एंट्री क्या कर रहे थे, LEASE लायबिलिटी टू बैंक, वो रिसीव करेगा तो bank account debit to lease receivable. अच्छा यहां FINANCE चार्जेस को एक्सपेंस मान रहे थे टू LEASE लायबिलिटी, वहां अपन FINANCE INCOME मानेंगे तो एंट्री करेंगे lease receivable debit to finance income. मतलब बाकी जितनी भी एंट्रीज हैं अपोजिट एंट्रीज होंगी, बट जो डेप्रिसिएशन वाली एंट्री है वो नहीं होगी। Depreciation entry shall not be passed by lessor. Sir क्यों? क्योंकि लेसी, लेसी पास कर रहा है भाई, डेप्रिसिएशन तो दोनों में से कोई एक लगाएगा ना, तो वो ये लगा रहा है। आई बात समझ में? I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये वाला पॉइंट एक बार देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए वापस आते हैं, यही वाले पॉइंट लिखे हुए हैं। अगर नॉन डीलर होगा तो देखो क्या लिखा है, recognise lease liability at net investment in lease, recognise finance income as per implicit rate of interest, मतलब I R finance income book करेगा। इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट का क्या होगा, लेसर भी तो कॉस्ट खर्चा करेगा ना, तो initial direct cost transfer to SPL और against finance income over lease term. यहां बोला गया है कि जो लेसर है, लेसर अगर खर्चा करता है इनिशियली, जैसे मान लीजिए मैंने आपको LEASE पर दिया, लेसी ने मुझे बोला कि साफ सफाई करके दो, छोटा मोटा खर्चा है तो मैं पी एंड एल में डाल दूंगा। पर अगर कोई हैवी एक्सपेंडिचर मैंने करके दिया है तो मैं चाहूं तो उस हैवी एक्सपेंडिचर को मैं अमोर्टाइज कर सकता हूं, amortise against finance income over the lease term. मतलब मैं धीरे धीरे, जैसे मान लीजिए मैंने 10 साल का LEASE दिया और मैंने इनिशियली एक 1 लाख रुपीस का एक्सपेंडिचर किया, for me 1 lakh is a big expenditure, तो मैं 1 लाख को 10 इयर्स में अमोर्टाइज करूंगा in proportion of finance income. हर साल मेरी जो FINANCE INCOME हो रही ना उसके रेशियो में मैं अमोर्टाइज करूंगा, ठीक है।
मैन्युफैक्चरर और डीलर लेसर क्या करेगा, divide the total profit into, आपको याद होगा मैन्युफैक्चरर डीलर लेसर ने यहां पर आपको मैंने एक एंट्री करवाई थी, ये देखो यहां पर to profit on sale entry करवाई थी। इसके अलावा उसको बाकी जो हर साल जो प्रॉफिट होगा वो FINANCE INCOME के FINANCE INCOME के बराबर होगा। तो वो यहां यही बोला जा रहा है कि भाई जो मैन्युफैक्चरर डीलर लेसर है उसको दो टाइप के प्रॉफिट होंगे, एक तो इमीडिएट प्रॉफिट सेल करने पर जो फर्स्ट एंट्री में हो गया, और जो हर साल उसको FINANCE INCOME होगी, ठीक है ना, FINANCE INCOME एवरी ईयर और selling profit at beginning only, at beginning only, NIL minus book value of asset, ऐसा करके, ठीक है। Recognise finance income as per the implicit rate of return, initial direct cost, expense and P and L. अच्छा, अगर डीलर लेसर होगा तो वो इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट को हमेशा पी एंड एल में डालेगा। अब थोड़ा सा आप ध्यान से देख लीजिए इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट का क्या ट्रीटमेंट होगा, ध्यान से देख लीजिए। लेसी इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट कर रहा है तो वो अपनी कॉस्ट ऑफ असेट में जोड़ देगा, कैपिटलाइज कर लेगा। लेसर अगर कर रहा है तो देखा जाएगा कि लेसर डीलर है कि नॉन डीलर है। नॉन डीलर है तो वो या तो पी एंड एल में डाल दे, छोटा मोटा है, अगर मटेरियल है तो उसको डेफर एंड अमोर्टाइज करेगा, क्योंकि वो असेट की कॉस्ट में कैपिटलाइज नहीं कर सकता, क्योंकि उसने तो असेट दे दी। पर अगर वो डीलर है तो उसका तो रोज का काम है, रोज का काम है तो जितना भी खर्चा करेगा वो पी एंड एल में डाल देगा, ठीक है। I hope आपको ये FINANCE LEASE का ट्रीटमेंट समझ में आ गया होगा। हमने यहां पर देखा था कि initial direct cost IDC same as finance lease, lessor same as finance lease, वही कि लेसर है, डीलर है कि नॉन डीलर है, डीलर है तो पी एंड एल में डालेगा, नॉन डीलर है तो पी एंड एल या फिर डेफर एंड अमोर्टाइज करेगा, ठीक है। चलिए सो गाइज इतना समझ में आ गया आपको। अब अपन मेन पॉइंट पर आते हैं, थर्ड मेन पॉइंट पर आते हैं, which is sale and lease back. इसके भी क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं है हर अटेम्प्ट में आते हैं, हर अटेम्प्ट में तो AS19 भी नहीं आता, पर हाँ ये है कि इसके क्वेश्चंस आने के चांसेस रहते हैं। सेल एंड LEASE बैक, ये सेल एंड LEASE बैक का मतलब क्या है? मतलब ये है कि सिंपली मैं JAI CHAWLA ने असेट सेल किया विशाल भट्टड़ सर को, ठीक है ना, JAI CHAWLA ने असेट सेल किया विशाल सर को, तो JAI CHAWLA बन गया लेसी और विशाल सर बन गए लेसर। और सेम टाइम पर विशाल सर से मैंने वही असेट LEASE पर वापस ले ली, तो मैं बन गया लेसी और विशाल सर बन गए लेसर। तो यहां पर जो मैं हूं JAI CHAWLA, वो सेलर भी है, वो लेसी भी है, सेलर भी है, लेसी भी है। तो जो हम सेल एंड LEASE बैक पढ़ेंगे वो सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे, लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे। सर ये सेल एंड LEASE बैक ऐसा क्यों हुआ? सीधी साधी बात है, JAI CHAWLA को पैसों की जरूरत है। JAI CHAWLA विशाल सर के पास गए, विशाल सर को बोला कि सर मुझे कुछ पैसे चाहिए, फंड्स चाहिए ताकि मैं अपना बिजनेस कर सकूं, आगे बढ़ा सकूं। विशाल सर ने बोला कि जय मुझे तेरे पे विश्वास नहीं है, पता नहीं तू मेरा पैसा खा ना जाए। मैंने बोला सर बताओ क्या करूं अब? तो विशाल सर ने बोला एक काम कर, तू अपनी असेट मुझे बेच दे। इससे क्या होगा कि मैं अगर उनको अपनी असेट बेच दूंगा तो उस, उस असेट के ओनर बन जाएंगे विशाल सर। तो मैंने बोला सर अगर मैं आपको अपनी असेट बेच दूंगा तो मुझे पैसा तो मिल जाएगा, बट असेट मेरे हाथ से निकल जाएगी, तो सर मैं प्रोडक्शन कैसे करूंगा? विशाल सर ने बोला कि ये असेट मुझसे, मुझे तू पहले बेच दे, यही असेट मैं तेरे को LEASE पर दे देता हूं, इससे क्या होगा, जब असेट तू मुझे बेचेगा तो तेरे को अच्छा खासा अमाउंट भी आ जाएगा और तेरे को मैं ये असेट वापस LEASE पर दे दूंगा, तू मुझे LEASE RENT पे करते रहना, एक तरीके से लोन की किश्तें चुकाते रहना, सिंपल। इससे विशाल सर को भी एक मेरे ऊपर सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा कि कल को चलो ठीक है, अगर मैंने मान लो कोई फ्रॉड वगैरह किया या मैं विशाल सर को पे नहीं कर पा रहा हूं तो विशाल सर अपनी एसेट ले लेंगे, क्योंकि ओनर तो विशाल सर है, और मेरे को भी मेरी असेट भी वापस मिल गई और मुझे पैसे भी मिल गए। तो सेल एंड LEASE बैक का ये फंडा होता है। अब सेल एंड LEASE बैक में आपको ये पहचानना पड़ेगा कि सेल एंड LEASE बैक कौन सा हुआ है। मैंने विशाल सर से जो असेट वापस लिया है वो FINANCE LEASE पर लिया है या फिर OPERATING LEASE पर लिया है, ठीक है ना। जनरली FINANCE LEASE पर लिया जाता है, क्यों? क्योंकि भाई असेट ओरिजिनली मेरी ही थी, मैंने विशाल सर को सिर्फ बेची इसलिए क्योंकि विशाल सर को विश्वास दिला सकूं कि टेंशन मत करो सर, ये असेट आप ले लो, मुझे वापस LEASE पर दे दो ताकि मैं आपको पेमेंट करता रहूं, सिर्फ उनको विश्वास दिलाने के लिए। असेट हमेशा मैं ही यूज करूंगा, ठीक है। तो जनरली वो FINANCE LEASE बैक होता है। तो FINANCE LEASE बैक में क्या होता है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। अच्छा, हम इस टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं? हम इस टॉपिक में LEASE का ट्रीटमेंट नहीं पढ़ने वाले। FINANCE LEASE बैक होगा, OPERATING LEASE बैक होगा, वो सब यहां पर हमने पढ़ लिया। यहां पर हमें बेसिकली समझना क्या है, हमें यहां पर क्या तय करना है, what is the treatment of profit और लॉस ऑन सेल। बेसिकली यहां पर हमें यह डिसाइड करना है सेल एंड LEASE बैक में कि जो JAI CHAWLA लेसी को जो प्रॉफिट हुआ है बेचकर, विशाल सर को मैंने असेट बेचा ना तो मुझे प्रॉफिट हुआ होगा, या फिर हो सकता है मुझे लॉस हुआ होगा, विशाल सर है भाई मेरे करीबी हैं, मैंने उनको सस्ते में असेट बेच दी, या हो सकता है मुझे पैसों की जरूरत थी तो मुझे सस्ते में बेचनी पड़ी, ठीक है ना, आर्म्स लेंथ ट्रांजेक्शन नहीं था। तो बेसिकली मुझे कुछ प्रॉफिट भी हो सकता है, मुझे कुछ लॉस भी हो सकता है। तो उस प्रॉफिट लॉस का मैं ट्रीटमेंट क्या करूंगा, यहां पर LEASE का ट्रीटमेंट नहीं समझेंगे अपन, LEASE का ट्रीटमेंट ऑलरेडी समझ चुके हैं। तो अगर एएस क्या कहता है, अगर FINANCE LEASE बैक है तो क्या होगा, defer and amortise total profit loss over the lease term in proportion of depreciation. अब देखो JAI CHAWLA को प्रॉफिट हुआ पांच करोड़ की असेट मैंने छह करोड़ में असेट विशाल सर को बेची, मुझे एक करोड़ का फायदा हुआ। या पांच करोड़ की असेट मुझे मैंने विशाल सर को फोर करोड़ फिफ्टी लाख में बेची तो मुझे फिफ्टी लाख का लॉस हुआ। वॉट एवर प्रॉफिट या लॉस होगा, ये प्रॉफिट और लॉस मैं इमीडिएटली पी एंड एल में चार्ज नहीं करूंगा। मैं इसको, क्योंकि ये FINANCE LEASE है, FINANCE LEASE है मतलब असेट मेरे पास थी पहले, बेचने से पहले, बेचने के बाद भी असेट मेरे पास है और हमेशा मेरे पास ही रहेगी। मतलब असेट के ऊपर मैं कंटिन्यू डेप्रिसिएशन चार्ज करता जाऊंगा, तो मैं उस प्रॉफिट और लॉस को डेप्रिसिएशन के प्रपोर्शन में धीरे धीरे पी एंड एल में चार्ज करूंगा। आई बात समझ में? एंट्री क्या होगी, bank account debit sale value, bank account debit six crore to asset five crore, ये मान लीजिए सिक्स क्रोर्स, मान लीजिए सिक्स करोड़, मान लीजिए फाइव करोड़, तो मुझे जो प्रॉफिट हुआ ये हो गया वन करोड़। अब इस प्रॉफिट ऑन सेल को क्या करेंगे, डेफर्ड एंड अमोटाइज। मतलब मैं कभी भी प्रॉफिट को इमीडिएटली पी एंड एल में नहीं जाऊंगा, थोड़ा थोड़ा करके। जैसे वन करोड़ का प्रॉफिट है और मान लो वन करोड़ में से मैंने फर्स्ट ईयर टेन लाख पी एंड एल में डाल दिया, बाकी नाइनटी लाख मेरे बैलेंस शीट में डिफर दिखता रहेगा रिजर्व एंड सरप्लस में। अगले साल मैंने फिर एट डाला तो मेरे एट पी एंड एल में चला जाएगा, बाकी का एटी टू, बाकी का जो भी है रिमेनिंग वो रिजर्व एंड सरप्लस में दिखता रहेगा। ऐसा ये था आपका finance lease back. Operating lease back थोड़ा सा बच्चों को टफ लगता है और सही सही बताऊं तो इंपॉर्टेंट OPERATING LEASE बैक ही है, क्योंकि जनरली यही पूछा जाता है। अब OPERATING LEASE बैक को समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आपको तीन टर्म्स समझनी पड़ेंगी। हालांकि वो तीन टर्म्स मैंने यहां पर बोली भी हैं। एक मैंने बोली कैरिंग VALUE, कैरिंग अमाउंट मतलब बुक VALUE, एक मैंने बोली फेयर VALUE और एक मैंने बोली सेलिंग प्राइस। इन तीनों में डिफरेंस क्या है? देखो, कैरिंग अमाउंट मतलब मेरी बुक्स में कितनी असेट, कितने की असेट दिख रही है। फेयर VALUE मतलब आज इस असेट का मार्केट प्राइस क्या है, अगर आज इस असेट को मैं बेचूं मार्केट में तो मुझे कितना रिसीव होना चाहिए। और सेल प्राइस मतलब एक्चुअल में कितने में मैंने बेचा। फेयर VALUE और सेल प्राइस सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। जैसे आज असेट का मार्केट प्राइस फाइव करोड़ है, मैंने फाइव करोड़ ट्वेंटी लाख में बेचा तो five crore is the market price, पर मैंने ज्यादा पे बेचा। या पांच करोड़ VALUE है और मैंने पांच करोड़ में बेचा, पांच करोड़ VALUE है या मैंने फोर करोड़ में बेचा, कम भी हो सकता है, डिपेंड करता है। ठीक है। अब सेल एंड LEASE बैक में जो OPERATING LEASE बैक है इसमें भी हम क्या पढ़, क्या पढ़ने वाले हैं, what is the treatment of profit और लॉस ऑन सेल। JAI CHAWLA को सेल करने पर कितना प्रॉफिट और लॉस हुआ जब JAI CHAWLA ने अपनी असेट विशाल सर को बेची। और ये OPERATING LEASE बैक है, मतलब मैं, मेरे पास जो असेट है ना वो बिल्डिंग थी, वो बिल्डिंग मेरी पचास साल की यूजफुल लाइफ है अभी से लेकर, मैंने विशाल सर को दे दी, बेच दी, और विशाल सर से मैंने सिर्फ पांच साल के लिए LEASE पर ली, तो ये तो OPERATING LEASE हुआ। मैंने बोला सर मुझे बस पांच लाख पांच साल के लिए दे दो LEASE पे, मेरा काम हो जाएगा, बाकी तो अपन देख लेंगे, पांच साल बाद अपन कोई दूसरा खरीद लेंगे, टेंशन नहीं है अपने को। ठीक है। अब ऐसे केस में आपको क्या करना है, आपको फॉलो करने हैं ये तीन गोल्डन रूल्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बोलूंगा कि बार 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 इस लेक्चर को का ये वाला पार्ट बार बार देखना, एक बार में शायद समझ में ना आए, स्पेशली वो स्टूडेंट्स जिन्होंने मेरे से जो मेरे, जिन्होंने मेरे से क्लासेस नहीं परचेज की हैं वो स्टूडेंट्स बार बार देखें, क्योंकि जिन्होंने परचेज किए तो वो तो अभी दो मिनट में समझ जाएंगे कि हाँ ये तो हमारा रिवाइज हो गया, ये तो हमें समझाया गया था। बार बार इसको देखिएगा, बहुत ईजी है। ठीक है। पहला रूल, पहला रूल लॉस। मान लीजिए JAI CHAWLA को लॉस हुआ। अब लॉस सर कैसे होगा, लॉस कैसे होगा? मान लीजिए कैरिंग अमाउंट था फोर हंड्रेड, सेलिंग प्राइस था 380, फेयर VALUE है मान लीजिए 380, टेक्निकली देखा जाए तो मुझे लॉस हो गया, मुझे 20 लाख का लॉस हुआ, लॉस हुआ ना, बात खत्म, लॉस हुआ ना, always transfer to P and L. OPERATING LEASE back है ये, ये FINANCE LEASE बैक नहीं है, मुझे लॉस हुआ है। Golden rule number 1, OPERATING LEASE back में जब भी सेलर को लॉस होगा वो हमेशा पी एंड एल में डालेगा, हमेशा पी एंड एल में डालेगा, सिर्फ इसका एक ही एक्सेप्शन है, if loss is compensated with future lease payment then defer and amortise. अच्छा एक बात बताओ, मुझे लॉस क्यों हुआ, वापस आते हैं। 4 करोड़ की असेट मैंने 3 करोड़ 80 लाख में बेची, 4 crore asset I sold at 3 crore 80 lakh. क्यों? विशाल सर को बेची है, विशाल सर ने बोला देख भाई तेरे को पैसे चाहिए ना, तो मेरे को सस्ते में देगा। मैंने बोला सर ये तो गलत है। विशाल सर ने बोला गलत कुछ नहीं है, तेरे को पैसे चाहिए ना, तेरे को जरूरत है ना, तू मेरे को इतने में बेच, फ्यूचर में जो 5 साल के लिए तू मुझसे LEASE पर असेट ले रहा है ना, मैं तेरे से LEASE RENT बहुत ही कम चार्ज करूंगा। मतलब तू आज मुझे असेट को सस्ता बेच दे, मैं मानता हूं तेरे को लॉस होगा, तेरा ये लॉस कॉम्पनसेट हो जाएगा क्योंकि मैं तेरे से जो LEASE RENT लूंगा वो मार्केट से कम लूंगा। मैंने बोला हाँ यार फिर ठीक है। In that case my 20 lakh loss will be compensated in the future by way of lease rent, lower lease rent. बहुत अच्छी बात है। ऐसे केस में जब मुझे पता है कि मेरा लॉस फ्यूचर में कॉम्पनसेट हो रहा है तो मुझे उस लॉस को डेफर एंड अमोर्टाइज करना चाहिए, ठीक है, करना चाहिए। इसीलिए लिखा गया है कि अगर आपका लॉस होगा तो वो हमेशा पी एंड एल में डालेगा, डालेंगे। बट अगर लॉस फ्यूचर के LEASE पेमेंट से कॉम्पनसेट होता हुआ दिख रहा है तो आप उसको डेफर एंड अमोर्टाइज करोगे। सर हमें क्वेश्चन में कैसे मालूम पड़ेगा? वो बताएगा कि लॉस फ्यूचर के LEASE पेमेंट से कॉम्पनसेट हो रहा है कि नहीं। अगर कुछ नहीं लिखा तो आप हमेशा मानोगे कि कॉम्पनसेट नहीं होगा और पी एंड एल ऑलवेज, ठीक है। ये पहला गोल्डन रूल कि लॉस होगा अगर लेसी को, सेलर को, तो वो हमेशा पी एंड एल में। अब दूसरा गोल्डन रूल, प्रॉफिट अगर होगा तो क्या होगा। आइए थोड़ा चेंज करते हैं। अगर प्रॉफिट होगा तो क्या होगा। मान लीजिए सेलिंग प्राइस 420 है और फेयर VALUE भी 420 है, ठीक है ना, या फेयर VALUE को फोर, 430 रखो सेलिंग प्राइस को और फेयर VALUE को 420 रखो। देखिए ध्यान से कि आपका प्रॉफिट कितना हो रहा है, 30 लैक्स का आपका टोटल प्रॉफिट हो रहा है, हो रहा है टोटल प्रॉफिट। मैंने कैसे निकाला, कैरिंग अमाउंट और सेलिंग प्राइस को कंपेयर किया। आइए देखिए प्रॉफिट कैसे निकला, सेलिंग प्राइस और कैरिंग अमाउंट को कंपेयर किया। अब इस टोटल 30 लाख के प्रॉफिट में से आपका गोल्डन रूल क्या है, up to fair value, up to fair value तक का profit, profit up to fair value. मतलब अगर ये 4 करोड़ की असेट मैं 4 करोड़ 20 लाख में बेचता अप टू फेयर VALUE, Up to fair value 20 lakh, ये आप पी एंड एल में डालोगे। और फेयर VALUE के ऊपर जो आपको प्रॉफिट हुआ है 420 की असेट, मतलब मार्केट में VALUE 420 है पर आपने बेचा 430 में, तो जो अबव फेयर VALUE है 10, इसको आप D and A defer and amortise करोगे। सर ऐसा क्यों? आप इसको यूं समझो कि आपने INCOME TAX में कैपिटल गेन और पीजीबीपी पढ़ा होगा, तो आपने शायद उसमें पढ़ा है कि जब अपन कोई कैपिटल असेट को बेचते हैं तो up to its original cost आपका जो भी सेल करने का होता है वो आपका पीजीबीपी में जाता है, बट ओवर एंड अबव अगर आप बेचते हो तो वो आपको वो कैपिटल गेन होता है। आपने ऐसा कुछ प्रोविजन पढ़े हुए हैं। आप भी ऐसा समझो कि बेसिकली आपने उसको अगर बेचा है तो up to fair value, market में ये बिकनी चाहिए थी 420 की, हाँ तो ये तो नॉर्मल प्रॉफिट है 20, पर आपने 430 में बेच ली, मतलब जो 10 लाख का आपने प्रॉफिट अर्न किया है वो कुछ ज्यादा ही अर्न हो गया, वो आपका नॉर्मल प्रॉफिट नहीं है। This is not a normal profit, this is not normal profit, तो इसीलिए ये डेफर एंड अमोर्टाइज होगा। आई बात समझ में? ये आपका दूसरा गोल्डन रूल है, up to fair value, above fair value, recognise immediately P and L, जहां लिखा हो रिकॉग्नाइज इमीडिएटली मतलब P and L, above fair value D and A defer and amortise, मतलब अबव फेयर VALUE कैसे मालूम पड़ेगा? सेलिंग प्राइस अगर फेयर VALUE से ऊपर है तो। ये आपका दूसरा गोल्डन रूल। दो गोल्डन रूल सिंपल है, लॉस अगर होगा हमेशा पी एंड एल में, अगर आपका लॉस कॉम्पनसेट हो रहा है फ्यूचर के LEASE पेमेंट से तो आप उसको डेफर एंड अमोर्टाइज करोगे फ्यूचर में। प्रॉफिट, प्रॉफिट आप कैसे निकालोगे? Selling price minus carrying amount, book value, जो भी प्रॉफिट आएगा उस प्रॉफिट के दो हिस्से होंगे, up to fair value, above fair value. हो सकता है आपकी फेयर VALUE भी 430 हो, तो अब बताइए आपका पूरा का पूरा जो 30 है पी एंड एल में जाएगा, अबव फेयर VALUE आपका कुछ है ही नहीं, वो जीरो जीरो है, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। अच्छा अब तीसरा, अब तीसरा, अच्छा ऐसा भी हो सकता है कि फेयर VALUE, फेयर VALUE 440 है, ये भी हो सकता है, पर ऐसे केस में आपका प्रॉफिट है ही 30, भाई 440 में बेचना चाहिए था पर आपने 430 में बेचा, तो जो 30 का प्रॉफिट है वो भी आपका अप टू फेयर VALUE है ना, क्योंकि अप टू फेयर VALUE 440 आपका 40 का प्रॉफिट नॉर्मल होना चाहिए, आप तो 30 कमा रहे हो, ठीक है। लास्ट केस थोड़ा सा ट्रिकी है, क्या आपको ये चेक करना है क्या आपकी फेयर VALUE आपकी कैरिंग अमाउंट से कम तो नहीं है, जो कि बहुत ही मुश्किल से ऐसा केस हो सकता है। मतलब मैं ये बोल रहा हूं ये केस ध्यान से देखो, थोड़ा सा आपको अजीब केस लगेगा ये वाला केस, ध्यान से देखो इस केस को।
समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? आप ये चेक कर लो कि आपका जो कैरिंग अमाउंट है असेट का वो आपकी फेयर VALUE के आ, से ज्यादा है क्या। मतलब जो फेयर VALUE है मार्केट में आज असेट की फेयर VALUE 380 है, आपकी बुक्स में असेट दिख रही है फोर फोर हंड्रेड की और आपने बेचा 430 पे, और बेचा बेचा छोड़ो किससे भी बेचा, पहले तो आप ये देख लो कि आपकी क्या मार्केट में जो असेट की VALUE है वो कम है क्या कैरिंग अमाउंट से। हाँ कम है। एक काम करो, सबसे पहले तो इंपेयरमेंट करो। याद है मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको इंपेयरमेंट बताया था। इंपेयरमेंट करो मतलब असेट की VALUE को रिड्यूस करो और लॉस बुक करो। एंट्री क्या करेंगे, P and L account debit to asset. तो सबसे पहले तो मैंने 20 से असेट को रिड्यूस कर लिया, ठीक है। इससे क्या हुआ, इससे रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट कितनी हो गई, 380 की। अब आप इसको मत देखना, अब आप इसको देखना। आपने क्या किया, आपने बोला कि आपकी कैरिंग अमाउंट मार्केट VALUE से ज्यादा है, तो आपने अपनी कैरिंग अमाउंट को रिड्यूस कर लिया, आपने लॉस बुक कर लिया। अब आपकी रिवाइज कैरिंग अमाउंट कितनी है, 380। आपकी फेयर VALUE कितनी है, 380। सेल, सेल कुछ भी हो सकता है सर, सेल मान लो 370 है, अच्छा तो 380 की असेट आपने 370 में बेची, लॉस, लॉस कहां जाता है, P and L golden rule number 1। 370 नहीं है, 390, आपने असेट को 390 पे बेचा है, तो 10 का प्रॉफिट, 10 का प्रॉफिट का क्या होगा, आपको प्रॉफिट के ऊपर कौन सा रूल अप्लाई करना है, प्रॉफिट के ऊपर आपको अप्लाई करना है रूल नंबर 2। और रूल नंबर 2 क्या बोलता है, up to fair value P and L, above fair value, above fair value defer and amortise. आप देखोगे ध्यान से, फेयर VALUE भी 380 है, ठीक है ना, और कैरिंग अमाउंट भी 380 है, मतलब ये पूरा का पूरा over above above fair value है, मतलब ये पूरा का पूरा आपका डेफर एंड अमोर्टाइज जाएगा। समझ में आ गया, ठीक है। तो then recognise the loss immediately in P and L, इसको अपन बोलेंगे इंपेयरमेंट लॉस। मैं आपको इसका केस प्रॉपरली बता देता हूं, हुआ क्या था। सबसे पहले आपने इंपेयरमेंट लॉस बुक किया 20, यहां पर रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट आ गया आपका 380, सेलिंग प्राइस है आपका 390। तो अब जो आपका प्रॉफिट हो रहा है वो है 390 माइनस 380, 10, ये आपका अबव फेयर VALUE है, तो ये आपका डेफर एंड अमोर्टाइज। ये केस आई बात समझ में, ये आपका स्पेशल केस हो गया। क्लियर बेटा? चलिए, I hope आपने स्क्रीनशॉट वगैरह ले लिए होंगे। That's it, बस अब कुछ खास नहीं बचा। अब लास्ट पॉइंट बचा हुआ है डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट। सर क्या क्या डिस्क्लोजर करने पड़ेंगे, एग्जाम वाइज इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं इसलिए जल्दी जल्दी चल रहा हूँ। लेसी के केस में FINANCE LEASE में क्या डिस्क्लोज करना पड़ेगा, carrying amount of each asset. Lessee ने जो जो असेट LEASE पर लिया उसकी कैरिंग अमाउंट कितनी है, ऑब्वियसली वो तो दिखाना पड़ता है। Recognition of reconciliation, Of MLP and present value of MLP. आपको आपका जो टोटल MLP है और जो टोटल PRESENT VALUE है उसका उसका रिकंसिलेशन दिखाना पड़ेगा, मतलब FINANCE इंटरेस्ट कितना है वो दिखाना पड़ेगा। फ्यूचर में आपको कितने MLP देने हैं वो दिखाना पड़ेगा। OPERATING LEASE है, ओएल मतलब OPERATING LEASE, फ्यूचर में कितना LEASE पेमेंट दिखाना पड़ेगा, LEASE पेमेंट करना है वो डिस्क्लोज करना पड़ेगा। Lease period, lease payment recognise in P and L, P and L में कितना दिखाया, सेम आपका लेसर के केस में कुछ खास नहीं है, बस अलग से आपको ये दिखाने पड़ेंगे दो। यूजीआरवी आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो और अनअर्न्ड FINANCE INCOME, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेसर हर साल अपनी बैलेंस शीट के एंड में नीचे अनअर्न्ड FINANCE INCOME दिखाता है कि रिमेनिंग अभी कितना पोर्शन फ्यूचर में कमाएंगे जो अक्रू नहीं हुआ है, ठीक है गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। This was AS19 accounting for leases. Exam वाले दिन आपको बहुत मजा आएगा अगर आप इस इस चार्ट को रिवाइज करोगे तो, ठीक है। इसके अलावा जिन जिन बच्चों के एग्जाम्स अभी अपकमिंग नहीं है, आसपास नहीं है, बाद में है, बहुत बाद में है, तो वो भी बच्चे इस CHART REVISION को ले सकते हैं। मान लो अगर आप बीच बीच में कुछ रिवीजन वगैरह करना चाह रहे हो, संडे संडे वगैरह आप ट्रैवल वगैरह कर रहे हो, तो आप ये CHART REVISION लोगे तो आप CHART REVISION से आपका रिवीजन अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। CHART REVISION के परचेज की जो लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहा हूं, आप उस लिंक पे जाइए, आपको आपको परचेज करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। Thank you so much guys, अभी के लिए इतना ही, बाय बाय, जय माता दी, अल्लाह हाफिज़।